हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम अंडे की करी देखेंगे, वो भी कुकर में बनाना, बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए मैंने अंडों को उबालने रख दिया पानी में और थोड़ा सा उसमें नमक डाल दिया है, वन फोर्थ टी स्पून नमक, और इसको आठ से दस मिनट तेज़ हीट पर पकाना है, हाई हीट पर। इधर हमने कुकर में तीन बड़े चम्मच तेल ले लिया और उसको गरम किया। अब उसमें हमने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला। इसको हम भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। ढाबे पे ऐसे ही बनती है, कुकर में बहुत जल्दी वाली करी, वो ही ये मेथड है। आप देखें बहुत जल्दी बन जाएगी इससे करी। अदरक लहसुन को अच्छी तरह से भुन जाने दिया। आठ से दस मिनट में तेज़ आंच पर अदरक लहसुन भुन गया तो हमने एक छोटा चम्मच मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधे से बढ़ती एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा पानी डालकर इसको पंद्रह मिनट भूना, दस से पंद्रह मिनट, ताकि मसालों का भी कच्चापन निकल जाए और अदरक लहसुन का भी। जब ये अच्छी तरह भुन गया तो इसमें हमने जो तरी होती है ऊपर की वो निकाल ली। इसी में हम अंडों को फ्राई करेंगे। ऊपर से तेल तेल निकाल लें। अब इसमें हमने दो प्याज मोटी मोटी कटी हुई, दो हरी मिर्ची और तीन टमाटर बहुत मोटे मोटे कटे हुए वो डाले इसमें। अच्छी तरह से इसे चलाया और थोड़ा सा पानी डाला, समझिए एक बड़ा चम्मच पानी। और इसमें हमने तीन सीटियाँ ले ली। तीन सीटी में प्याज टमाटर सब गल जाएगा। अब हमने जो तरी निकाल वो तरी में ही अंडे फ्राई करेंगे। पहले हमने अंडों को छील लिया है। अब इस पे चाकू से ऐसे निशान लगाए सब तरफ। इस पे चार से पाँच निशान चाकू से लगा दें ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। बहुत गहरे नहीं, सिर्फ थोड़े थोड़े। जो ये तरी वाला ही तेल है इसमें अंडों को फ्राई करेंगे तो अंडों में टेस्ट ज़्यादा आएगा। आप इसको थोड़ा सा गर्म हो जाने दें। अब इसमें हमने अंडे डाले। अंडों को क्रिस्पी सुनहरा होने तक तलेंगे। उसकी आउटर कवरिंग मतलब उसका जो बाहर का हिस्सा वो ज़रा सुनहरा सुनहरा सिक जाए, कुरकुरा।
ये देखिए, सिक गया इस पर गोल्डन लाइनिंग आ गई है। अब जो हमने ये टमाटर और प्याज का मसाला था, इसको कबगीर से मैश कर लिया काफ़ी। बिल्कुल भुना भुना मसाला है ये। ये देखिए, अब इसमें जो हमने अंडे तल के रखे थे वो डाल दिए और इसको पाँच से दस मिनट हल्की आंच पर पकाएंगे। हमारी अंडे की करी तैयार कुकर में। पानी आप अपने हिसाब से डालें ग्रेवी के लिए, एक छोटा कप कप छोटा कप पानी डालकर पाँच से आठ मिनट पकाया। हमारा अंडा करी तैयार है। इसको सर्व करें।